गीता अच्छारा के श्लोक नंबर बासट में भगवान स्वैम कह रहे हैं कि अर्जुन उस परमेश्वर की शरण में जा जिसकी कृपा से परम शांती वशास्वत इस्थान अर्थात सतलोक को प्राप्थ होगा वो परमेश्वर कौन है कहा है कैसा है जानने के लिए कृप्या अवश्य सुनिये जगत गुरू तत्वदर्शी संत रामपाल जी महराज के अमरित वचन एक प्रण में सुनिये जगम हेरा है झाल था में सुनिया जी वचर जाल जी महराज्वर के एक भीजड़ात लाज़ झाल सुनिया जी महराज एक जैसे हीरो और हीरोईन, ये अभी नेता और अभी नेतरी, अपने पेट के लिए चटक मटा करते हैं, डान्स डूंस करते हैं, आच्छा मेक अप मेक अप करका है, और फिलम बनाते हैं, और ये बोले परानी ऑवा बते हैं, उनको देख देख कर लिए 加 stream लिए उनको तो और jla हीो करते हैं, कट हो जा कुई इतने इकठे हो जाएंगे और नो देखेंगे वो खुड़ा वो इतनी जे किलो मीटर दूर मंस पर वो खुड़ा वा खुड़ी जेखे और सारा दिन दक्के खागे वापस आजा बता के लिए उसने देख के तो उसके उपर बे मतलब हम आसक्त होने की बिमारी हमारा वहां लगी थी यू काल तो खड़ा अपना करम फोड़ने के लिए एक पैर पर खड़ा होकर तपस्या कर रहा था और हम इसको देख कर इस पर आसक्त होगे अंदर से इसको ताने लगे जैसे ये बालक अंजान बच्चे इन चटक मटक करने वाड़े अक्तरांग उपर आसक्त हो जाते हैं और सारा नकली काम तो प्रमेश्वर ने आदेश दिया आकास वानी की के बच्चो तुम इसकी तरफ ना देखो अपना सावधान रहो लेकिन हम उपर से तो ऐसे सावधानों अगे पर अंदर से चाते रहें वो तो अंतरियामी है जब इसने सत्तर वर सत्तर युग तक तब किया तब प्रमेश्वर कबीर जी ने पूछा कि बोल जोती नरंदन तू क्या चाता है इस काल ने कहा बर्म ने कहा शर्पुरुष ने कहा कि पिता जी ये सत्तान मेरे लिए थोड़ा है अलग से मुझे कुछ सत्तान दे जो तो प्रमेश्वर कबीर जी ने उसके सत्तर युग के बदले परती फल्वाय 21 बर्मान दे दिये जैसे एक धनी पिता अपने पुत्तर को 21 पलाट दे जे उसके हिस्टे के अगले पकड़ अब जब उसने 21 पलाट मिल गे 21 बर्मान मिल गे कभी उसमें जा रहा है कभी उसमें सहर सपट्टे कर रहा है फिर इसने सोची इसमें कुछ कंस्टेक्शन हो कुछ रचना हो इसमें इसने फिर परारम किया सत्तर युग तब फिर किया तो प्रभू ने पूछा तु क्या मांगता है भाई पलाट मांगए था पलाट दे जिए बर्मेंड दे जिए तरे को यह कहता पिता जी मुझे कुछ सामगरी दे दो मैटरियल दे दो मैं कुछ तो उसमें कंस्टेक्शन करूँ रचना घरचूँ परमेश्वर ने कुविर जी ने इनको इस काल को पास ततव और तीन गुंग दे दिये अकले बेटा खेल खेलोने दे अब इसने फिर सोचा भी मान ले इसमें मैं रचना भी कर लूँगा मकान भी बना लिया और उसमें बच्चे हैं नहीं तो एकला मकान मैं करूँगा क्या तो इसने सोचा इसमें मेरे पास जीवातमा भी होनी थी फिर तब प्राहरम किया 64 युग जब तिसने 30 री बार तब किया तो परमातमा ने पूछा भाई क्या चाता है तेरे को जो मांग गया था मने दे दिया अब क्या चाता है कुझे अपने बच्चन इसने क्योंकि हम परमातमा के सामने सबी बिखारी है आपने गीता जिद्धाय नमबर 15 के सलोक नमबर एक से चार और सोला सत्रा में देखा उपर को जड़ वाला पूर्ण परमातमा है संसारूपी वर्क्स का उपर को जड़ तो संद्धो पूर्ण परमातमा है और ये तिन्नों देवा साखा है और डार ये जोट नरजन है जड़ से खुराग चलती है आहर चलता है तना में आता है तना से डार मडार से साखाओं आता है फिर पत्तों तक पहुंचता है यानि सब का पालन करता पूरे पेड़ का पालन करता जड़ होती है तो हम सभी यहां के भगवान भी और ये बिर्मा भी शुनु महेस भी और ये जोती नर्दन बिर्म भी पर बिर्म भी सभी उस परमात्मा के आगे भी खारी है तो इसने का पिता जी मुझे कुछ आत्मा दे जो मेरा एक लेगा दिल ना लगता पर में शुर बोले नई वह नई नई ये आत्मा मेरे श्रीर से निकली है मेरे बच्चे है ये ना जू तेरे को किसी कीमत भी आत्मा और पलाट साथ चाहर ले ले और जे जो आपरमाड़ दस बीश तो नचाहते होता है वो करने गया नई जी मुझे तो आत्मा चाही है गुरुदेस परमेश्वर पिता जी है परमात्मा वड़े वह एक बात है क्योंकि परमेश्वर अंत्रियामी थे जान चुके थे कि ये आत्मा जो इस पर आशकत होगी है ये पती वरता पद से गिर गई है अब ये यहां रहने के योग नहीं रही और यहां से ये जाना ही उचित है इनका ना औरान भी खराब करेंगी जैसे सेब खराब हो जाता ना एक सेब बरे टोकरे में तो समझदार विर्ती फल विक रिता उस खराब सेब को रख खैनी बार फेंगते गा दूर के दे दूसरी आन भी खराब ना कर दे तो ये काल भी खराब हो लिया था राम इसका साथ खराब हो गए तब परमेश्वन ने कहा भी एक बात है जोत्निरंदन यदि कोई आत्मा सव इच्छा से तरे साथ जाना चाती है तो मैं उसको भेज़ सकता हूँ पूछ पता कर ले अब जोत्निरंदन ये ब्रम आगया अपने पास जो आदम इसकाल के जाल में फशेख पड़े है इसने आकर कहा क्योंगी मैंने पताजी से ना क्योंकि हम उसी परमातना से हमारी उत्पती उसी से जोत्निरंदन ब्रम की तो इसने कहा मैंने पताजी से 21 ब्रमाट परात किये है तब कर कह और वहां ऐसे बनाओंगा वहां महासरुग बनाओंगा बिर्म लोक बनाओंगा ऐसे ऐसे सुंदर बरक्स बाग लगाओंगा मेरे साथ चलोगे तो हम तो पहले ही इसके उपर आ सकते हो रहे थे हमने कहा सभी ने कि ये पता जी आगया दे देंगे तक उनक्ल पड़ेंगे तो जोती नरद्जन ने कबीर परमेशवर जी किये बहाँ पता जी कुछ आत्मा मेरे साथ चलने को त्यार है आपकी आगया चाते है परमात्मा वो लिववग मेरे सामने आम रोग तो ज़ताते हो फिर मैं भेज़ दूँगा प्रमेश्वर कबीर जी और ये ये पूरन ब्रम और ये ब्रम दोनों आगे आपके पास आपसे पूछा कबीर जी ने प्रमेश्वर जी ने कि वही कौन आत्मा इसके साथ दाना चाता है हाथ खड़ा करके सभी करती दे अब उसमें तम्सार गबरागे और चिंतित हो गे कि वही अपने पता के सामने कैसे को हम इसके साथ दाना चाते है चुप सन्नाटा चागया प्रमेश्वर ने कहा रहा है जोट ले रद्दन तू तो कह रहा था ये सब ही चाहती हैं तेरे साथ जाना कोई भी ना बोलता तब एक आत्मा सबसे पहले खड़ा हुआ सबसे पहले उसने डेर किया हिमत किया और कहा पता जी मैं इसके साथ जाना चाहता हूँ फिर तो देखा देखी हम भी खड़े होगे तो दोनों आथ खड़े पर हम भी मैं भी जाओंगा प्रमात्मा बोला भाई ठीक है जोत नर्दिन तू जा अपने बिर्मंडों में ये पहले सत लोक में ही थे सारे बिर्मंड एकिस के एकिस और मैं इन सभी को अपने हिसाब से भेजूँगा तेरे पास जोत नर्दिन चला गया प्रमात्मा ने प्रमेश्वर कबीर जी ने सथ पुरुष ने सबसे पहले जी साथमा ने सभी करती जी थी उसको एक लड़की का रूप बना जिया यूवा लड़की यूवती और हम सभी को बीज रूप में आत्मा रूप में सकती सुक्सम बना के और अपने वतन से उस लड़की के शरीर में प्रवेश कर दिया उसका नाम धर्या आदी माया अस्टंगी आगे चलके वो दुर्गा कहलाई प्रकरती देवी भी उसी को कहते अपने पुत्र सहजदास से उन सोले में से जो मुखिया थे एक से कहा कि जा बेटा तु अपनी बहन को जोती निरंजन के पास छोड़ा उसको बता देना कि मैं प्रमिस्वर ने कहा कि जा बेटी अब तेरे को मैंने सबद सक्ती दे दी है वतन सक्ती जितने जीव जोत्र निरंजन के है तु वतन से बोल देना उतने ही युवास बालक जैसे भी तु दारना करेगी वैसे ही बत्चे वहां उत्बन हो जाएंगे अब प्रमिस्वर ने अपने पूतर सहज दास्ते कहा कि वही तु जा और उसको बता देना जोत्र निरंजन को कि इस बेहन के सरीर में बेटी के सरीर में सभी जीवात्मा प्रविश कर दी है जो तेरे साथा नताती थी और ये अपने वत्चन जितना तु कहेगा उतने जीव ये उत्पन कर देगी एक बार वत्चन बोलेगी उतने ही सामने पर गटो जाएंगे सहजदास ने जाके जोती निर्दन को बता जिया कि ये लड़की ये परकर्ती देवी है प्रमात्मा कभीर जी ने निर्मित की है उस आत्मा की दो सबसे पहले तरे साथा ना चाहता था और इसके सरीर में सभी आत्माई हैं ये अपने वत्चन से तेरे सब उत्पत्ती कर दे युवा होने के कारण लड़की का रंग रूफ निकरा हुआ था अब जोती निर्दन के वनमद दो सा आगया और उसने उस लड़की के साथ बलात कार करना चाहा अपने अत्माई या विवारी भी परतेक परानी के है यहां जो वहां से लगी थी इस काल के लगी चुब काल स तो लड़की ने देख लिया कि इसके मनमद दोस आगया हाओ भाओ देखे उसके वकवादों के तब परकरती देवी ने कहा कि जो तन रंदन तू बात सुन तू मेरा बड़ा भाई हमसे पहले तू अंड़े में परमीस्वर कबीर जी के वतन से उत्पन हुआ है और हम तरे मैं तरी छोटी बेहन है और बेहन बाई का ये जल्म महापाप है तो ये दुस करम ना करना करें मेरे साथ मैं वतन से तेरे जीवत्पन कर जूंगी जितने तू कहगा लेकिन उसने एक नी सुनी और हद से ज़्यादा बढ़ गया यानि लड़की को पकड़ना चाहा आलिंग बढ़ करना चाहा बकवादों से मूँ खोल लिया तो लड़की ने सुक्स और कोई तरीका ना देख्या अपनी इद्ध बतान का सुक्सम रूप दारन किया इसके मुख के मादम से पेट में पहुची और वहां से पुकार की है परम पिता है परम इश्वर है पिता जी मेरी रक्षा करो मेरे साथ ऐसे ऐसे इसने करना चाहा मना इसके पेट में सर्म दे रखी है मेरी रक्षा करो अब परम इश्वर कबीर जी अपने पूतर सहजदास का रूप बना कर आए और कहा सुन ले जो तने रंदन तने जुम कर दिया इस सचे लोग में ऐसा पाप ऐसा परहा दे लड़की को उसका पेट चीर के लड़की बाहर निकाल दी और पेट फिर ऐसा का ऐसा कर दिया वतन में बहुत बड़ी सक्ती होती है ये अज्धात्मिक साइंस सुप्रिम है सबसे स्रोप लिये होगी है तो लड़की को बाहर निकाल दिया वो एज़ेटी जिवा होगी निरंदन से कहा के सुन ले आदेश परम्तिता का आज के बाद तिरा नाम काल होगा एक लाख मानो सरी धारी प्राणी तु नित खाया करे गा और निकल जा यहां से लेकर तुरे एकिस बरम्हंट को आज से तुझे यहां से निसकासित किया जाता है अब वहाँ एकिस बरम्हंट इतना कहते ही विमान की तरह तल पड़े ही दुरगा और काल दोनों इसके अंदर बराजमान थे ये सोड़ा संख कोस की दूरी पर आक ठैर गे रुक ये यानि यहां सखिर होगे यहां फिर घूमना शुरू कर दिया उसी रेंज में अब काल ने सोचा कि इसने जो करना था मुझे जो दंड मिलना था वो मिल लिया अब मैं मनमानी करूंगा दुर्गा के साथ फिर उसने वही बहार करना था दुर्गा ने फिर बड़ा वाई मैं तेरी छोटी वहन अब मैं तेरे पेट से बाहर आई मैं तेरी बेटी होगी तो बेटी और बाप का यह जुरूम अच्छा नहीं मेरे पास सब़ग सकती है मैं तेरे जितने जीवतू कहगा मैं बना जूँगी उप्त उपन कर जूँगी लेकिन इस काल ने जूँखना चाहता था यह कहां तक गिर सकता है जोतने रजन तो इस काल ने अपने ही वतन सक्ती से नक रेखा से नाखनों से यह प्रजनन इंदरी लगाई और फिर जबर दस्ती उससे साधी की तीन पूत्तर उत्पन किये बड़े का नाम बर्मा छोटे बड़ा रजगन ब लिशनों और तीसरा तंबुन शीव। अब पुन्यात्मों ये तो दासने सुना दी मोकिक वर्वली कथा आपको और इस कथा को सुनके जो पहली बार सुन रहा होगा वो मन मन मैं पता नहीं कितने खर्पतवार उसके पैदा होंगे कितने संकाएं उत्पन होगी होंगी क्या ची गपोड पेर दिया गर्की कथा गड़ दी या उनकदे सुना नहीं कहीं पढ़ा नहीं अब आपको सुना दिया अरी पढ़ कहीं दिखा दूआ और प्रमात्मा ने छस्षो वर्ष वर्ष पहले कहा था धर्मदास ये जग बोराना और कोई ना जाने पद निर्वाना यही कारण मैं कथा पसा रहा जग से कहिए वो राम नियारा यही ग्यान जग जीव सुनावो सब जीवों का भर मनसावो अब मैं तुम से कहूं चिताई ही तिर देवन की उतपती भाई इन तिरे तिरे तिनों बगवाना का दनम कैसे वाई यह बताता हूँ कवीर जी कह रहे है कुछ संगसेप कहूंग हुराई सब सन से तो मेरे मिट जाई संगसेप मैं बता दूँगा तरे सारे संसों का नास कर दूँगा सबसे पहले वाले पर भूका किसी ने पता नहीं समझदार विक्ती सुनेंगे इस कथा को तो समझ जाएंगे वे बात तो सची है क्योंकि परमान दिखाए जाएंगे आपको और मुरक सुने जाए वो नहीं समझे लोगा जूट बोला जूट बोला किसके विशे में कहेंगे परमातमा क्या बता रहे हैं परमिश्वर कबीर जी मा अस्टंगी पिता नरंजन ये जमदर नरंजन पहले कीन नरंजन राईी पीछे से माया उप जाई कि इनके माता पिता मातस टंगी दुरगा है तरह बरमा विश्वरो में इसकी और पिता जोत नरंजन है और पहले कीन नरंजन राईी पहले ये अंडे से नरंजन को उत्पन किया और पीछे से या दुरगा बनाईी माया उप जाई पहले कीन निरंजन राई पीछे से माया उप जाई माया रूप देख अतिसोबा देव निरंजन तन मन लोगा सुन्दर लड़की देख के इस बगवान काल निरंजन का मन में दो सुपन हो गया इस पर आसक्त हो गया काम देव धमराए सताये देवी को तुरंत धर खाई सेक्स वसो के काल न ये जलम किया पेट से देवी करी पुकारा साहब लेरा कर उभारा काल के पेट में ते दुरदुरगा ने पुकार की है परमातमा मुझे बचाओ पेर सुनी तब हमता आये अस्तंगी को बंद छुड़वाए सत लोक महकीना दुराचारी ही काल न रंजन दीन न नकारी इस लिए इसको यहाँ से निकाला कि इसने ऐसा दुराचार किया था वहाँ पर माया समेत जिया भगाई सोड़ा संक को सदुरी पर आई अस्तंगी और काल अब दोई यह मंद कर्म से गई बगोई अपने मंदे कर्म ते हैं गंदे कर्मों के कारण यह दोनों डूब गए दुर्गा क्यों डूबी गी सबसे पहले परमातमा के विमुक हुई और काल इस पर आसकत हुई सबसे पहले सुई करती दी और काल ने वह ऐसा जलुम किया ये दोनों मंद करम से गए बिगोई दर्मराय को हिकमत की ना नकरेखा से भग कर लीना काल ने अपने नाखनों से इस्तरी परजननिंद्री लगाई दुर्गा के दर्मराय की ने भोग विलासा दुर्गा को रही तब आसा दर्मवती होई ये तीन पुत्र अस्तंगी जाए बिर्मा विश्मों सीव नाम धराए ये दुर्गा ने तीन पुत्र उत्पन किये दर्मा विश्मों महिस इनके नाम रखे दे छस्सो साल पहले पर मेश्वर कबीर जी ने ये मरत गया था जो सद्गरं थो मापके रूब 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 किया जाएगा और पुन्यात्मा हो ये अनाडी रिसी महर रिसी वनकली ब्रामने जो कहा करते हो जो जुला ऐस एक शिदानक है वो क्या जाने वगवान के बारे में वो संस्कर्ट नहीं जानता और ये संस्कर्ट जान में काट रहा खी टाट ना गीता का वेरा ना विद्धों का जान ना स्पुरानों के बारे में जानकारी आज तक हमें नहीं जी गी तीन पुतर अस्तंगी जाए बिर्मा विश्णों सिवनाव धराए तीन देव विस्तार चलावे इन में यो जग दोखा खावे एकाल के तीन पुतर ये देवता सती थी उत्पती सती थी और सहार करका है पुरस गम कैसे को ये पावे है काल न रंजन जग वर्मावे पुरमातमा के बारे में कैसे जान सकते ही। काल जूठे गान सेद को पुरिपूर्ण कर देता है अपने दूठ भेज बेज कर अब ये क्या करता है कि जब ये पूतर उत्पन होते हैं दुरुगा से जनम लेते हैं इनको कौमा में बेज देता है यानि इनको अचेत कर देता है और ऐसे ही जब ये युवा होते हैं तब तक इनको अचेत रखकर ही इनकी परवरिश करता रहता है युवा होते ही इनको सचेत कर लिता है इनको खुद ने मालम हम कि तो उत्पन होगे कोन मारा पिता है कोन मारी माँ है तो जोत नरदन कहते हैं उसको भी यह नहीं समझ सके कहां है वो आज तक और परमात्मा बताओंगे यह आपको न्यारा न्यारा दाना दाना गिनके तीन देव सो उसको धावे हैं नरदन कावे पार नपावे आज तक ये बिर्म को खोज रहे हैं बिर्म आभी सुनों महिस्त पस्चा करके वो भी ना पाता इनको आखिर में ये लिख देते हैं वो तो निराकार है क्योंकि उसने कसम खाई है उसने परतिग्या की है कि मैं कभी किसी के सामने परगटनी होगा अपने वास्तवी करूप में ऐसी कसम खाई है आगे कहानी बताऊंगा और ये परमान गीता जी देर नमर साथ के सलोक पत्चौविस और पत्चिस में है कि काल कहता है ये मूरक मनुश समुदाए मेरे अटल अनूतम वो गटिया नहीं हम को नहीं जानते कि मैं किसी के सामने वेक्ट एजिटिज रूप में वेक्ट रूप में नहीं आता मैं आकार में कभी नहीं आता मैं गुप्त रहता हूँ अपनी माया से छुपा रहता हूँ अलक निरंजन बड़ा बटपारा तीन लोग जीव कीन आहरा बिर्मा विशनों सिव नहीं बचाए सकल खाए पन धूर उडाए तिन के सुथ हैं तिन्नों देवा अंदर जीव करत हैं सेवा इन तिन्नों के कहते हैं यह जिन दोनों के तीन पुत्र हैं बिर्मा विशनों महेश और ये बोड़ी आत्मा ग्यान ही इन प्राणी इनन को वगवान मान की इनकी पूजा करें गुन तिनों की भगती में ये बूल पड़ो सनसार कहे कबिर निदनाव बिना कैसे उतरें पार गुन तिनों गुन का ये विस्तारा धर्मदास मैं कहूं पुकारा अब ये ग्यान पर मातमा सट्सो साल पहले बताया करते हैं कि भर माविशनु महिस के माता की माता अस्तंगी दुर्गा है और काल इनका पिता है तो शर्फोर्ण मोजाया करते हो नकली गुरुआं के वकाई वे जनता के जुटा है कपटी है जुला है इसको मार दो फूक दो ये कर दो और गर माविशनु महिस को ये नासवान बताता है और वो नकली गुरुबरामन हमारे हिंदु दुर्म के गुरुबराते थे के विर्मा विशनु महिस कोई माता पिता ने ये सर्वेश वर महेश वर मर्तुंज कालंज आज़ते हैं ये लोड़ा पीट रहे हैं वर देख लो किसी भी टीवी चलन न खोल के अब इन क्या सब की पोल खुल लेगी इन के पास जवाब नहीं रहेगा है ये छोड़ देंगे संताइक उस तिरों के बाद और गोड़ी आत्मा पैटानेंगी प्रभू को अब आपको दास दिखाता है परतेक्स परमान के बिर्मा विशनु महिस के माता पिता कॉल हैं और कहा है वो परमान अपने ही पुराणों में सबसे पहले आप जी को शीव परम दिखाते हैं शीव महा परम ये देखिएगा शीव महा परम संक्षित शीव परम संक्षित शीव परम इसके संपादक है हममान परसाद पोदार ये कासित सपा है गीता प्रेस गुरुपुर से पुदात्मों गीता प्रेस गुरुपुर से परकासित जो पुस्तक हैं वो पुईतर हिंदु समाज को मनने है नो डाउट कोई संधे की गुंजाश नहीं है कि जो इसमें लिखाओ फाइनल है परकासक है और मुदरक गीता प्रेस्ट गोरपुर गोविन बनुकारेले कुल कुलता का संस्था अब इसके अठानुवा प्रेस्ट से आपको दिखाना प्राहरम करते है देखिएगा ये है रुदर सहीता और संक्सित सिवपरान प्रेस्ट 98 नीचे देखिए ये इसका रुदर सहीता का पांसमा अज्जाए अपने पूतर नारत की यह बात सुनकर लोग पिताम है गरमा वहाँ इस परकार बोले पांसमा ज्जाए समात हुआ ये छटा प्राहरम हुआ बर्माजी ने कहा बर्मन देव शिरोमने तुम सदा समस्जगत के उपकार मही लगे रहते हो तुमने लोगों के हित की कामना से ये बहुत उत्तम बात पूची है जिसमें समस्ज तराचर जबत नश्ट हो गया था सरवेतर के उलन अंदकार ही अंदकार था ने सुरिये लिखाई देखते थे ने संदर्मा अन्यान गरहों का और रक्षतरों का भी पता नहीं था ये 99 प्रेश्ट पर आपने पढ़ा अब सौ पर देखना जिस परवर्म के विशे में ग्यान और अग्यान पूर्ण उक्तियं द्वारा इस परकार उपर बताएं नुसार के विकलब किये जाते हैं उसने कुछ काल के बाद जूतिये की इथा पर गटकी उसके बीतर एक से अनेक होने के संकलब उधित हुआ तब उस निराकार परमात्वाने अपनी दीला सक्ति से अपने लिए मूर्ती यानि आकार की कलपना की इसने निराकार मानना है ये बिरमन है और आकार में क्यूब कराया वो जो मूर्ती रहित परवर्म है उसकी मूर्ती भगवान सदासिव है अरवातिन और प्रातिन विद्वान उन्ही को ईस्वर कहते हैं उसमें एकाती रहकर समित्षा नसार विहार करने वाले उन सदासिव ने अपने विग्रे से यानि शरीर से स्वर्म ही एक सवरूप भूता सक्ती की शिर्ष्टी की जो उनके अपने स्रियंग से कभी अलग होने वाली नहीं थी ये ज्यान बर्माजी दे रहे हैं उस प्रासक्ती को परधान प्रकर्टी गुनवती माया बुजी तत्व की जननी तथा विकार रही पतागा है वासक्ती अंबिका कही गई है उसी को प्रकर्टी सर्वेश्वरी और तिर्देव जननी तिर्नो देवताओं की माता है नित्या और मूल कारण भी कहते हैं सदा सीव द्वारा पर गट की गई उस सक्ती की आठ बुजाए ये दुर्गा है और इसमें लिखा कि सदा सीव ने अपने सरीर से अपने विग्रे से ही एक सक्ती यानि दुर्गा की इस इस तरी की उत्पत्ती की अब का बिर्मा ने अवितार सुनी है परमेश्वर कबीर जी आये थे सर्वा पर्थम 21 बिर्मंडा में तो सब से पहले काल के साथ उनका कौहा सुनी हुई उसके बाद बिर्मा के लोक माई बिर्मा को मालक ने इस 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 तरिश्की रचना सुनानी चाही उसने कुष्टो परमात्मा से सुनी हुई वो काहनी लिक बाद में क्याग दिया काल ने उसको इतना दबाव दे दिया ये जूटा है इसकी बातों में मत आना अंदर पर इर्णा करके तो बिर्मा ने कुष्टो परमात्मा से सुनी हुई बात कुछ अपने गपाउड हुआ, सारे मिलाक है, अपने से पहले की जो कथा सुनाई है, यानि जब ये कमल के फूल पर बैठा था, उत्पन हुआ, उस से पहले की जो कहानी है, ये कैसे बता रहा है, ये परवेस्वर कभीर जी से सुनी हुई, कुछ अपनी मिलाक है, और उस जो उनके स्रियंग से कुभी दूर उने वाली थी। उसी को परासक्ती को परधान परकरती गुनवती माया, बुजी उततों की जन्यता विकार रही पुता गया। वह सक्ती अंबीका कही गई। रुसी को परकरती सर्वेश्वरी, तर्देव जन्य, नित्या और मूल कार्मी कह सदासी दौरा पर गट की गई, काल के स्वीर से निकली हुई, उस सक्ती के आठ बुजा है, यह अस्टंगी है। आगे देखो, नाना परकार के आभुषन उसके सिर्यंगों की सोभा बढाते हैं, वह देवी नाना परकार की गत्यों से संपन है, और अनेक परकार के अस्तर स अस्तर धान करती है, हैगी वही, आगे देखो, एकाकनी होकर भी वह माया संयोग वसातन एक हो जाती है, जो वो सदासीव हैं, वे जो सदासीव हैं उन्हें परमपुष, ईश्वर, सिव, संभु और महेस्वर कहते हैं, आप देखो, 101, सवापन पूदिया अब 101 पर, वे अपने सारे अंगों पर भसम रमाय रहते हैं, उन काल रूपी बरम ने, सदासीव कहो ते काल रूपी बरम कहो, एक ही समय सक्ती के साथ ये नाथ नहीं है, सक्ती या दुर्गा के साथ, शीव लोग नामक अकसेतर का निर्मान किया, ये बरमंड के उपर, बरम लोग में, उस उत्म मकसेतर को कासी कहते हैं, वब पर्म निर्वाण का या मोक्स का सफ़ान है, जो सब के उपर भ्राजमान है, वे पिरिया और पिर्यतन सक्ती और शीव रूप, शीव या निि पती और पतनी रूप में, सक्ती या दुर्गा और ये काल, जो परमानन सुरूप है, अगसेतर में नित निवास करते हैं कासी पुरी प्रमानंद रूपनी है मुनें शीव और सिवा ने यानि काल और दुर्गा ने परल्य काल में भी उसक कभी उसकेतर को अपने सानिदे से मुक्त नहीं किया आगे देखियो देवर से एक समय उस आनंद मन में रमन करते हुए सिवा और सिव के मन में दुर्गा और काल के मन में ये इच्छा हुई थी किसी दूसरे पुरुष की सरिष्टी करनी चाहिए यानि कोई बच्चा उठपन करा है जिस पर ये सरिष्टी संतालन का महान भार रखकर हम दोनों के वल कासी में रहकर इच्छा नुसार विच्चरे और निर्वान धारन करें ऐसा निश्चे करके सक्ती सहीत दुर्गा के साथ सर्वव्यापी परमेश्वर सीव ने यानि काल ने अपने वाम भाग के दसमें अमर्त मग दिया यानि पती पत्नी ब्योहार किया और फिर उतो वहां से एक पुरुष पर गठुआ एक बालक उत्पनुवास का नाम के रख्या अब देखियो एक सो दो परष्ट पे सिर्षिव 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 प्राण तदंतर सिर्षिव सुनाएंगी अब उस काल ने कहा सिर्षिव ने कहा वत्स ब्यापक होने के कारण तुम्हारा विश्रो नाम विख्यात हुआ अब ये छटाज है यह सुनाप्ट हो गया अब रुदर सहीता का अर्सातमा यह प्राहरम होता है एक सो तीन पर अब यहां ब्रमाजी कहते हैं देवर से नारब को बता रहा है ब्रमाजी पत्पस्तात कल्यान कारी परमेस्वर साम सदा से उने पुरू प्रयतन करके मुझे अपने दाहिन यंग से उत्पन किया यानि उसी तरह जैसे दुर्गा और काल ने दोनों के से योग से विशन उत्पन हुआ उसी तरह है मेरी भी उत्पत्य ही अपने आत्माँ वही सद्गरंथ है जो परमाजी तस्तो वरस पहले बताया करते और यह संस करके जानने वाले विद्वान के लाने आने वाले अग्यानी वह कहते थे विशन महेश्ट वाजर वा मरहन के कोई माता पिता नहीं है अब यहां आपने देखा कि अन्वाद करता ने थोड़ी सी गिरुबरी कर दी इसना सोचाए भी शीव से शीव की उत्पत्ती कैसे लिखू कैसे अन्वाद कर दो अलेकिन मूल संस्कर्ट में सपस्ट है फिर भी इसमें आपको दिखाते हैं 110 प्रिष्ट पे कि बर्मा विशनो महेश से अलग चौथा है वो काल यह नौमा ज्याए रुदर सहीता का शीव परान 110 प्रिष्ट संक्षिव शीव परान इस परकार बर्मा विशनो अरुदर इन तीनों देवताव में गुण है यानि रजगुन बर्मा सदकुन विशनो तंगुन शीव जीए परंतो सीव गुनातीत माने गए है वो चौथा यानि इन तीनों से अलग है यह काल यह सजा सीव यह इसका पूतर है सीव अपने सुरूप में इसना उत्पन किया है अब यह और परमान कलियर आपको देंगे यह सद करने के लिए कि यह बर्मा विशनो महिश से अलग है और यह बर्मा विशनो महिश इसके बेटे है अब देखना यही सिव परान यह विद्वेश्वर सहीता अज्धाय नमबर दस इसमें देखी गा एक बर दर्मा और विशनो जी का जगड़ा हो गया किस बात पर दर्मा जी कहता है मैं तेरा बाफ विशनो जी को विशनो कहता है मैं तेरा बाफ दोनुआ का जगड़ा हो गया यह दो गया तो इस काल ने इनके बीच में एक केज़ों में सतम खड़ा कर दिया बहुत लुम्बा चोड़ा ये लड़ना ते बूल गे फिर इसके उपर नीचे जाके इसका भेद जानना साह इनों ने अब जादा ना कहके हम सिर्फ अपना परसंग जारी रचेंगे बिर्मा और विष्णू ने पूछा परभो उस काल से शिर्फटी आजी पांच करतों के लक्षन क्या है ये हम दोनों को बताईए बगवान सिव बोले युकाल बोला मेरे कर्चवों को जान समझना अच्टेंट गहने तथापी मैं करपा करके तुम्हे उनके विष्ए में बता रहा हूं बिर्मा और ये अच्टेउत यानि ये विष्णू शिरिष्टी पालन और सहार त्रोभाव और नुभरई ये मेरे पांच ही जगत संबंदी कारिये हैं और जो नित सिद्ध हैं संसार की रतना का जो समय है आरंभ है उसको सरग या शिरिष्टी कहते हैं इब काल बता रहा है विर्मा भी शुड़ोगो पूत्रो ये वेटो तुम दोनों ने तपस्या करके परसन हुए मुझ परमेश्वर से शिरिष्टी और सचिथी नामक दो कर्ट प्राफ्ट किये हैं शिरिष्टी बिर्मा को सचिथी विश्णो को और फिर के का ये दोनों तुमें बहुत पिरिये हैं और इसी परकार मेरी विभूती सरूप रुदर और महिस्वर में अब देखो दो तो ये वपर वे उपर माविश्णो होगे और ये महिस्वर रुदर और महिस्वर ये नारे होगे मेरी बिभूती सरूप रुदर और महिस्वर मैं दो अन्य उत्म करते हैं सहार और तरोभाव मुझ शेफराफ्ट किये परन्तु अनुगरे नामक करत दूसरा कोई नहीं पा सकता रूदर और महिस्वर ने अपने करते हो को नहीं भूला इसलिए मैंने इनके लिए अपना समानता परदान की अब ये क्या कहता है कि वे रूप और वेस्वर करते वहन सासन और आयुद आदी मेरे ही समान ही है रूदर और महिस्वर कहते है काल कहता है मेरे समान है मेरे जैसे वेस्वर गुसा रखते है लेकिन मैं इनसे ला रहा हूँ मैंने पूरो अकालमा अपने सुरूप भूत मंतर का उक्देश किया था जो ओंकार के रूप में परसीद है वह है मंगलकारी मंतर है सबसे पहले मेरे मुख से ओंकार पर गटवा था ओम नाव जो मेरे सुरूप का बोध कराने वाला है ओंकार वाचक है मैं वाचे हूँ यह मंतर मेरा सुरूप ही है परतीजिन ओंकार का निरनतर समण करने से मेरा ही सदा समण होता है शेद लोगा कि ओम मंतर इस काल का है इन सभी अवल से एकी भूत होकर परवण यानि ओम नामक एक अक्षर हो गया गीता जी अज्धाय नमबर आठ के सलोक नमबर तेरा मैं गीता ग्यान दाता काल सिरी करस्ण मतर्वेश करके बोल रहा है ओम इती एक अक्षरम विभारन मानम अमाम अनुसमरन ये परियाती तजन देहम सेयाती परमावबतिम इसे सद हो गया कि ये काल है ब्रम है आए अब देवी दुरगा पराण में दिखाते हैं इस देवी पराण में अब ये क्या कारण है ये क्या करता है फुदा सा वर्बली मोखिक सनाएंगे फिर ये पुटर पराण आपके रूब रूब करेंगे ये क्या करता है काल इसने अपने एक ब्रम हंड के उपर कती सरोप्री सथल पर एक ब्रहम लोक बना रहा है उसमें नकली अलख लोक नकली सत लोक और अगामी लोक और अकै लोक अनमी लोक की रसना कर रखी है कि कहीं कभी कोई आका है और उपर के लोकों के बारे में बताएगा तो ये भूली आत्मा रह, मैं उनको यहाईट कर लूँगा उनको बैका दूँगा ये अलख लोका, ये अगम लोका, ये अनामी लोका ये सत-लोका और उससे भी पार इसने वो जिश्को कासी बताया है वो सथान बना रहा है ये क्या करता है इसने आपको इस चीतर दिखाते हैं एक बर्मढड का उसके बार भी आपके सारी कहानी समझना आवेगी एक बर्मढड का लगू चीतर देखे है ये देखेगा एक बर्मढड का लगू चीतर ये एक बर्मढड का एक लगू चीतर ये देखेगा ये एक अंडे की सेफ में है पूरा बर्मढड ये देखेगा ये एक अंडे की यानि अलिपिकल सेफ में है इसलिए इसको अंड भी कहते हैं इसको गर्मांड भी कहते हैं पंड शरीर को भी शरीर भी इसी का रूप है शरीर के अंदर ये सब रतनाएं आप टेली विजरी तरह देख सकते हों अपने कम लों में इसलिए पेंड बर्मंड अंड इसी को कहते है अब यहां क्या है कि इसमें यह नीचे एक पाताल लोग है यह सूतल रसातल तलातल यह अन्य लोग है यह पर्थी लोग है यह स्वर्ग लोग है और नरक सात्म है यह धर्मराय का लोग है यह हमान स्रोर इसे ना अपना बना रख कालिस और ये श्रीजपका लोक काल के पूतर का तमढ़ний सिवका और ये बिर्मा जी का रख़ोगण बिर्मा जी का लोक ये विष्ष, सतोगन विष्वज़ी का लोक ये इनकी राज़ धानिया है watery सिर्भाणुण बैटकर कि ये तीमों भगवान पता लोक परथी लोक और ये अलग से ब्रहम लोक बनाया है, ये अलग सथान है, ब्रहम लोक. इसमें यहां इसने एक महा सुरुक बनाया है, अलग से, इसमें इस महा सुरुक का राजा महंदर, महंदर का दूप, महाइंदर, ये फिर नकली सत लोक, नकली अलख लोक, नकली अगम लोक, नकली अनामी ल बना दिया और इसके बाद यह यहां रहता है जहां यह दुर्गा को इसमें यहां तीन सथान बना रखे हैं एक तो रजगुण परधानक सेथर एक सतवगुण परधानक सेथर और एक तमज़ूण परधानक सेथर अब इस में जभ ये इस सतव गुन पर्दाना रज़ ज़ोगन परदान अक्सेतर में आते हैं दुर्गा को ये शावतिली रूप बना लेता है और स्वान बर्भा रूप तहान कर लेता है तो इस वेस वुसा में ये दोनों होते हैं तो इन दोनों के से युक्षिजू पूतरूपन होता है वो रजर गुण्युक्त हो जाता है और उसका नाम ये बर्मा रहती ये एक को गुण्युक्त कैसे बनाय जाते हैं इस ठान अब जान से सुने जासे एक मकान में और तीन कमरे हूं, तीन कक्स रूम हूं उस एक कमरे में तो सदू संत, फकीरों के बगतों के चीतर लगे हो वहाँ जाते ही, आपका सभाव ऐक दम सांत और बहुती विकाररहित बन जाता है जिलकें सांत हो जाते हो और एक कमरे में लगे हैं असलील चीतर अर्धनगन सरीर तो उसमें जाते ही आपके दर अपने आप उतल फुतल सुरू हो जाएगी वो गंदी वितार उत्पन हो जाएगी उसी तरह आपका अस्री सभाव बन जाएगा और तीसरे वा लगा रहा के हैं इन देश बगत करंती कारी और सूरवीरों के चीतर वहां जाते ही आपके अस्री उसी तरह गर्म होने लग जाएगा और उनकी उत्यास याज करके आपके कुछ समय के लिए तो उसी तरह की भावना बन जाएगी तो इस काल ने तीन सथान बना रखे हैं उपर सबसे उपर दुर्मांड में वहां कोई नहीं जा सकता है इसके आपके उकम बना दुर्गा भी नहीं जा सकती जब यह चाहता है तो उसको वहां बुला लेता है अब वहां इसने तीन स्थान बना रखे हैं एक रजोगन पर धानक सेतर और एक सतोगन पर धानक सेतर एक तमोगन पर धानक सेतर जब यह र रिफ़त्री रूप में रखता है, इन दोनों के योग से योग से, पतिपत्री बिहार से दो पूतल रूत्पन होता है, वो आटोमाटीकलि उसी सुभाअ का हो जाता है, और उसको आसियत कर देते हैं, और अलग से रख लेते हैं, और फिर उसको परवरिश करते रहते हैं जब युवा होता तब उसको सबको सचेती कठा करते हैं और जिसमें ये सतोगन पर धान अक्षेतर में होते हैं वहां ये विश्ण रूप धान कर लेता है दुर्गा को लक्षमी रूप धान कराता है और उसमें इनके संयोग से जो पुत रूत पन होता वो उसी सतोगुन से युक्त हो जाता है और तीशरे स्थान पर ये ये सीव के रूप में रहता है जैसे ऐसे ही जटाब डाली, गड़े में साप डाल लिए और दुर्गा को पारबती रूप बना लेता है इन दोन्यों के संयोग से पत्वी पत्वी बिवार से जो पूत रूप पन होता है वो तमोगण युक्त अटोमेटिकली हो जाता है उसमें साथ सुभावत जन्म से हो जाता है एक गर में एक लड़का छोटा सा बालक चोरी करया करता है चोरी करन लाए गया और नाम भी ले रख्या उसने तो उसकी दाजी ने नाम ले रख्या लड़के ने भी नाम ले लिया लड़के की मान ले लिया और उसका पता जी चोरी करया करता तो लड़का नाम भी ले लिया एक साल हो गया फिर वियो छोटी मोटी चीज किसी की ठालावा चुरालावा है आठ साथ दस एक वरस का बच्चा होगा तो उसकी दाजी ने सिकाइट करी कि माराजी यू चोरी नहीं छोड़ता जब हम घर गर जाया करते थे सत्षंग कर ले मैंने उस बच्चे को बुलाया तो चोरी क्यों करता है तो भगता है तेरा नाम खंड हो जागा कहने लगा माराजी पता नहीं मेरे ऐसी हुक उपक इसी उठा है जानों इस लटीजन ठाका भाज लिए मोगना वेटा ये ट्याग दे गुराई तो फिर वहाँ बताया उन्होंने जाते हैं का इसका पता चोर है और वो भी चोरी करता है और उस बच्चे के अंदर वो पतावाला बी द्धुआन है अब बाद में तो उसे ठीande देख दिया फिर पर्मात्मा कैठे उसमें प्रिवरतन आई जाता है अच्छे प्रमात्मा की महीमा सुनने से बाद वुस्वालक ने छोड़ दिया तो उस पिता की गुनस में भी दमान थे उस चोड़ी वाले ऐसे ही जिस भी सुभाव से जैसे ही वहा रहता है काल उस ही सुभाव के बालक उत्पन करके रजगुन बिर्मा बना जेता है अब ये दास ने आपको एक चितर दिखाया अब ये स्री मद्देवी भागवत आपके आराम तो समझ माजएगी अब देखना है पुनात्माओ ये इतना परियतन ये दास तो कर रहा है आपको संशरहित करने के लिए और जब तक आप संशरहित नहीं हो गया बगती नहीं कर सकते है कोई ना कोई काल का दूट आपनो ऐसा बिगाड़ देगा ऐसी जूब गपे मारेगा और आपको बगती से दूर कर देगा ये दास दाता है कि आपको ऐसा मास्टर बना जूँ तो बिर मा विशनू महिस भी आजा खुद तो भी आपने को के नहीं मारा जी मारा अमन ग्यान परापत हो गया आपने तो ये ताज़ा हो हमारे साथ आपने कल्लान करना तो हमारे साथ आओ हम आपके ज्ञान से संतुष्ट नहीं हो सकते किसी शूर्ट में अब देखो श्रीमद देवी भागवत अब देखिएगा श्रीमद देवी भागवत गीता प्रेस को रुकर से फरकासित वही है जो पहले आपको दिखाई है यह बार बार दिखाना इसलिए उसक है चुकि यह फिल्म बनके जाएगी सीडी बन रही है और वक्तों के पास जाएगा संपादेक हन्मान परसादकोदार चिमन्दाग दोस्वामी तो कोई किसी सीडी को देख पाऊगा कोई किसी को ना देख पाएगा तो परतेक मपरमान हो तो सिगर समझवाएगा प्रकासित वह मुद्रक गीता प्रेस गोरकपुर गोविन हनकारिया लेकोल काता का संस्थान अब इसके तीसरे सकंद में प्रिष्ट नंबर 113 से शिरीमद देवी भागवत तीसरा सकंद प्रिष्ट 113 है जन्म जे ने पूछा जन्मे जे ने पूछा भगवन आपने अमबा यग अर्थात परमपुतर नौरातर वरत्व करके उसके दवारा देवी के अरादना करने की आगया जीत दी है अतावे कौन देवी हैं कैसे और कब परगट हुई यानि कब उसका दिन होगा उनके प्रधारने का क्या उदेशे हैं तथा वे किन गों से भी भूशित है अमबा यग किस परकार होता है उसका कैसा सरूप है बर्मन साथी विस्तार पूर्ग बर्महंड की उच्पत्ती भी कहिए क्योंकि भूदेव बर्महंड के विसे में जो कुछ कहाद गया है वह जैसा जो है ये सभी बातें आप जानते हूं मैंने सुना है बर्मह, विस्णू और रुदर ये तीन सगुन देवता है अब सपस्ट कह रहा है ये जन्न जे व्यास जी से पूछ रहा है कि मैंने सुना है बर्मह, विस्णू और रुदर यानि महेश ये सगुन देवता है कर्म से सिर्ष्टी पालन और सहार कारिये का उतरदाईते इन पर रहता है परमाना पारासन नंदन व्यास जी अब मैं इन के विशे में विश्टार पुरुख सुनना चाहता हूँ आप बतलाने की के रुपा करें व्यास्थी कहते रादन तुम्हारी बुदी बड़ी विसाल है अभी तुमने जो पूछा की बिरमा आदि की उत्पत्य कैसे हुई आप बिरमा आदि मैंने बिरमा विश्टू महिस की उत्पत्य कैसे हुई तो वह महान कठीन विसे हैं इसमें अन्यक परसन उठ जाते हैं यही परसन पूरो समय में मैंने नारज जीशे किया था मैंने कहा मुने आप बुदिमान हैं और मुझे यहे बताने की किरपा कीजिए कि इस विस्तित बर्मांड के परधान करता कौन है मुने वर यहे बर्मांड कहां से उत्पन हो गया दिविज वर साथ ही यह भी बताईए कि यहे बर्मांड विनास सीद है अथवा रहने वाला इसकी रतना करने वाला इसकी रतना करने वाला एस सचोदा परस्ट करने वाला कोई एक है अथवा अनेक है बहुत से इसे के रतीता है करता कि अभाव में कारिय होना असंबव है यह परसन मेरे मन में ऊच्टता रहता है कुछ लोग बगवान संकर को परमकल्यान कारक मान कर जगतका रतीया बतलाते हैं वे कहते हैं कि देवा दीदे बगवान संकर अविनासी पुरुश है उनका कभी जनव और मरन नहीं होता वे आत्मा में रमन करनेवाले हैं वे देवताओं पर भी उनका सासम रहता है तिन्नों गुण रहते हुए भी उन से वे निरलिप्त रहते हैं वे संसार रुपी सागर के उधार करने कि दातुम रहते हैं तो वे शिरिष्टी सत्तिते और सहार करके आदिकार हैं। दूसरे लोग बगवान विश्णों की परसंसा किया करते हैं। वे सत्तिसाली पुरुस अवेक्ट अखिल ऐसुरिये शंपन परबरम परमात्मा हैं। उनकी करपा से भगती मुक्ती दोनों सो लोग हैं। वे शिरिष्टी का परधान कार्ण बतलाते हैं। अभेद संबंद हैं। यानि पती-पतनी रूप में रहते हैं। वे अरधंगी है इसकी। वे शिरिष्टी, सतीथी और सहार कारिया में सलगन रहती हैं। संपुन प्राणियों और देवताओं की भी जन्नी हैं। उनका कभी जनम औरमर नहीं होता। वे शनवी, सांबवी, ब्रहमी, स्वासवी, वारोनी, वाराही, नार्सीही, एमेंबद गुत, महालक्समी उन्नामों से विछात हैं। कितने ही स्रेश्मनी कहते हैं कि जो निरंदन, निराकार, निरलेप, निर्गुन, अरूप, एमेंबद ब्रापक प्रहमें, उन से जगतकी स्रिष्टी हुई है। कहीं कहीं वेद और उपनिस्ट में भी वेही ब्रहम तेजों में बतलाए गए हैं। ये परद्धान पुरुष हैं, हजारों मस्तकों, हजारों कानों, हजारों हाथों, मुक्षों, तरणों का संपन हैं, आकास विष्णों का तरण हैं, ये बात सपर्ष लूप से कही गई है। विद्वान पुरुष सांत निरजदन विराट पुरुष को ही परधान बताते हैं कुछ दूसरे प्रातिन रहसे के जानकार रोगुने पुरुषोतम कहते हैं आगे देखो नारज जी कहने लगे यहां देखिए एक सो पंदरा पर यह आप यहीं पढ़ रहे थे नारज जी कहे रहे हैं व्यास जी तो तू ने पूछा आपने वही मैं बता रहा हूं कि मेरे भी यह संका उत्पन होगी थी मैंने अपने पितागर मा से पूछा था नारज जी कहते हैं व्यास जी प्रातिन समय की बात है यही संद्य मेरे हद्य में भी उत्वन हो गया था तब मैं अपने पिता अमित तेज़सवी बर्माजी की स्थान पर गया उनसे इस विशे में जिस विशे में तुम मुझे पूछ रहे हो उसी विशे में मैंने पूछा कहा पिता जी आप संपुन बर्मांड यह संपुन बर्मांड कहां से उत्वन हुआ विभो आपने सम्मेक परकार से इसकी रतना की है या तो क्या आपने इसकी रतना की है अत्वा विश्वू इसकी विश्वा के रतीता है या संकर ने इसकी शर्ष्टी की जगत पर हो आप विश्वा के आत्मा है सक्षी बात बताने की किरपा करे आँ देखियो अब नारग जी ने पता है किया रहाँ सक्षी बतानिया कोई नहीं पिता जी भी गपोड पेल लगा तन्यों कहा है पिता जी सक्षी बताईए कदे जूट बिला जी अब जब तक इनसान के पास पूरा ग्यान नहीं होगा कहीना कहीना जूट में लानी पड़ेगी से तो इसलिए एक नारग जी कहें सक्षी बात बताईए कदे गपोड पेल दो सक्षी बात बताने की करपा करें किन देवताओं की पूजा करनी चाहिए तथा कौन देवता सबसे बड़ा है दर्माजी ने कहा बेटा इस परसन का मैं क्या उत्तर दूँ ये परसन बड़ा ही जटिल है महा भाग तुम भगवान विश्णों से इसका समोचित समाधान पा सकते हो फिर भी महा मते इस संसार में कोई भी रागी पुरुस ऐसा नहीं है जिसे यह रहसे विदितो जिसे जो त्यागी अइंकार रही एमम इरसा सुनने है वही इसके रहसे को जाग सकता है फिर भी बताता है बर्मा क्या बता रहा है पूर्वे काल में जल ही जल था सर्वेतर जल ही जल था सथावर जंगम जितने प्राणी हैं मैं कोई भी नहीं थे तब कमल से मेरी उत्पती हुई उस सुने मुझे सुरिय चंदर वरक्ष तथा परवत कोई भी वस्तु कोई भी दिखाई नहीं पड़े 116 प्रश्ट में कोई नहीं दिखाई पड़े मैं कमल की कनका पर बैठकर विचार करने लगा उस अगाल जल्मे मैं कैसे उत्पन हो गया कौन वेरा रख सक है तथा इस परले काल में सिष्टी और सहार करने आना कौन विशिष्ट पर उस है कहीं भी सपस्तुप से भूमी भी नहीं दिखाई देती जिस पर यह जल्टिका हूँ यह कमल कैसे उत्पन हो गया यह वितार करके मैं जल्मे उत्रा एक हजार वरस तक पर च्वी की खोज करता रहा अन्विशन करता रहा इस पर भी मुझे उस जल्गा कहीं और छोड नहीं मिला इतने में आकास वानी हुई तप करो तप करो इस काल ने यह और एक खुटा ठोक दिया यह इसको कह दिया कि तप करो तप करो तब मैंने तपस्च आरम कर दी कमल पर बैठ कर ही हजार वरस तक में तप करता रहा फिर उसी से में सरिष्टी करो ऐसी आकास वानी सुनाई पड़ी उसे सुनकर मैं बड़े आसरी हम पड़ गया सोचा कि किस की सरिष्टी करो तब मेरा क्या करते हुए बडिनल्सेटते हैं सर्ख उसे में तब में सर्ण वेईब भीमत्वन झाल झाल